Hello friends, special dish by sarika के चैनल पर आप सबका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही ख़ास और टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ulta Vada pav. ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। ये रेसिपी नॉर्मल वड़ा पाव से बिल्कुल अलग है और इसका टेस्ट जो है ना वो बहुत ही अमेजिंग लगता है। अगर आपको कुछ चटपटा या तीखा खाने का मन कर रहा है तो आप फटाफट से इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो चलिए आज की बढ़िया रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही नए नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो चलिए उल्टा वड़ा पाव बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है धनिया, जीरा, धनिया के पत्ते, लहसुन और हरी मिर्च। इन सारी चीज़ों को मिक्सी के जार में डालकर पेस्ट बनाना है। ये देखिए हमारा हरी मिर्च का मसाला पेस्ट बिल्कुल रेडी है। इस तरह से मोटा मोटा पीसना है। मैंने यहाँ लिया है तीन उबले हुए आलू। आलू आलू को उबाल के उसका छिलका निकाले। सबसे पहले हम क्या करेंगे, आलू को अच्छे से स्मैश करेंगे। उसके बाद सारे मसाले इसमें ऐड करेंगे। आलू को मैंने स्मैश कर लिया है। इसे हम थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे और एक बाउल में एक कप बेसन का आटा लेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालना है। कलर अच्छा आने के लिए आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच अजवाइन क्रश करके इसमें डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए विस्कर की हेल्प से स्मूथ बैटर रेडी करेंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा बिल्कुल भी यूज़ ना करें। बेकिंग सोडा से ऑयल बहुत अब्जॉर्ब करता है। ब्रेड के उल्टा वड़ा पाव बना रहे हैं इसलिए ब्रेड जो है ना वो ऑयल ज़्यादा अब्जॉर्ब करता है, इसलिए बेकिंग सोडा बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। बेकिंग पाउडर ही हम इसमें डालेंगे। आप चाहे तो एक बड़ा चम्मच गरम तेल भी इसमें डाल सकते हैं। बेकिंग पाउडर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप गरम तेल इसमें यूज़ कर सकते हैं। बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल इस तरह से होनी चाहिए। इसे हम सेट होने के लिए टेन मिनट साइड में रखेंगे। गैस पर हम एक पैन रखेंगे। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच ऑयल। इसमें एक ग्राइंड किया हुआ हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे और एक मिनट इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद हम इसमें डालेंगे स्मैश किए हुए आलू और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए बहुत ही टेस्टी आलू का स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। यहाँ मैंने थोड़े से ब्रेड लिए हैं। इसमें से एक ब्रेड का स्लाइस लेना है और बीच में ट्रायंगल शेप में इस तरह से काटना है। इस तरह से एक ब्रेड में दो पार्ट बनाने हैं। एक ट्रायंगल शेप का ब्रेड का एक स्लाइस लेंगे और इसके ऊपर आलू के स्टफिंग को अप्लाई करेंगे। इस तरह से लगाना है। इस तरह से स्पून से या नाइफ से इजीली लगा सकते हैं। आलू का स्टफिंग थोड़ा ज़्यादा लगाना है, बिल्कुल इस तरह से।
और दूसरे पीस को इसके ऊपर रखना है। इसी तरह से सारे ब्रेड के पीसेस को आलू का स्टफिंग अप्लाई करना है। ये देखिए, मैंने सारे ब्रेड के पीसेस को आलू का स्टफिंग लगाया है। हमारा बेसन का आटा भी सेट हो चुका है। एक ब्रेड का स्लाइस लेकर इसमें इस तरह से डिप करना है और फ्राई करना है। तेल जो है मैंने ऑलरेडी गरम करने के लिए रखा था। तेल हमारा गरम हो चुका है। इसमें इस ब्रेड को डालकर फ्राई करेंगे। Oil में डालने के बाद ये डबल क्वांटिटी में फूलती है और टेस्ट में भी बहुत ही अच्छी लगती है। इसे अच्छे से उल्टे पलटे करते हुए हम दोनों साइड से अच्छे से फ्राई करेंगे। पाँच मिनट तक फ्राई करना है। मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसे फ्राई करना है। ब्रेड के उल्टे वड़ा पाव बिल्कुल रेडी है। इसी तरह से सारे उल्टे वड़ा पाव को फ्राई करना है। ये देखिए हमारे ब्रेड के टेस्टी उल्टा वड़ा पाव बिल्कुल रेडी है। कितनी अच्छी तरह से फूल चुका है। उल्टा वड़ा पाव दिखने के लिए इसे हम बीच में काटना होगा। इसमें से एक पीस लेकर मैं आपको काट कर दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरह से बीच में काटना है। बीच में काटने के बाद अंदर की स्टफिंग और ब्रेड और ऊपर का कोटिंग, सारी चीज़ें कितनी अच्छी तरह से दिख रही है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। हमारा उल्टा वड़ा पाव जो है कितना सुंदर दिख रहा है, आप देख सकते हैं। पाव खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसी तरह से सारे पीसेस को बीच में काट कर लेना है। आप देख सकते हैं सारे पीस को मैंने काट लिया है। इसे आप सॉस के साथ या पुदीना के चटनी के साथ खा सकते हैं, अदरवाइज़ इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं। इतने टेस्टी लगते हैं ना, आपके घर वाले आपको बार-बार बनाने के लिए कहेंगे। तो चटपटे ब्रेड के उल्टा वड़ा पाव की रेसिपी आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बाय बाय, फिर मिलते हैं ऐसे ही नए नए रेसिपीज़ के साथ।